सो इस श्लोक में नारद मुनि वेदव्यास जी को बता रहे हैं कि भक्ति क्या है, और इसके तात्पर्य में बता रहे हैं कि भगवान की संतुष्टि के लिए किया गया कार्य भक्ति कहलाता है। भगवान की इच्छा पूर्ति के लिए और भगवान के मिशन के लिए किया गया कार्य भक्ति कहलाता है। भगवान का क्या मिशन है इस तात्पर्य के माध्यम से किसी ने अगर सुना हो तो
जीवों को भगवत धाम वापस
वापस ले जाना। जैसा कि यहाँ पर बताया, भगवान नहीं चाहते कि उनके सारे जो जीव हैं वो इस भौतिक संसार में त्रिभौतिक समस्याओं से, त्रिफोल्ड मिजरी से दुख पाएं। वो चाहते मेरे धाम आ जाएं वापस वैकुंठ लोक, जहाँ पर कोई भी दुख नहीं है। ये भगवान का एक उद्देश्य होता है। सो जनरली भक्ति की अगर हम लोग डेफिनेशन देखें तो अलग-अलग लोगों की पॉइंट ऑफ व्यू से हो सकता है अलग-अलग हो, लेकिन एक्चुअली में जो भक्ति है, जनरल हम लोग बोलते हैं कि कुछ व्यक्ति अपने माता-पिता के बहुत भक्त होते हैं। सुना है आपने, ये बेटा तो अपने माँ-बाप का बहुत भक्त है। इसका क्या मतलब हुआ? क्योंकि माँ-बाप की जो इच्छा है उनकी पूर्ति करता है, माँ-बाप की आज्ञा का पालन करता है, माँ-बाप को खुश रखना चाहता है, इसलिए उसको माँ-बाप का भक्त बोलते हैं। इसी प्रकार कुछ माताएं यानी कि पत्नी अपने हस्बैंड की बहुत प्रति भक्ति भाव होता है उसका, हस्बैंड की इच्छाओं की पूर्ति करती है। अगर हस्बैंड को गाजर का हलवा पसंद है तो गाजर का हलवा बनाएगी, यानी कि उनके पसंद की चीज़ करती है, तो ये उसकी तरफ से भक्ति हो गई। और अगर हम एग्जाम्पल लें देशभक्त, देशभक्त किनको बोलते हैं? देश के लिए जो कोई नाम बताएगा बड़े-बड़े देशभक्तों का? भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद। तो ये सारे लोग हैं जिन्होंने देश की स्वतंत्रता के लिए अपनी जान न्यौछावर कर दी, क्योंकि हमारा देश अंग्रेज़ों का गुलाम था। कितने साल तक रहा था? 200 साल तक। और उस गुलामी समय में आप इमेजिन नहीं कर सकते कि लोगों की क्या स्थिति थी। हमारी माता बहनों सारे इनकी पवित्रता से खिलवाड़ किया जाता था। हम लोगों को कहीं फ्रीडम नहीं थी। हमारी जो खेती है, किसान लोगों पर इतना भारी टैक्स लगा दिया गया कि वो गरीब से गरीब होते जा रहे थे। अगर नौकरी मिलती भी है आपको तो सैलरी में कोई इंक्रीजमेंट नहीं होता था। आज अभी लोग कृष्ण कथा सुन रहे हैं, मंदिर में बैठ के कीर्तन, डांस करते हैं, आनंद लेते हैं। उस समय कीर्तन और घंटे की आवाज़ की जगह पीड़ाओं की आवाज़ें आती थी। तो ये सारी चीज़ें हमको सहन करना पड़ता था। आज हम लोग मर्सिडीज बी एम डब्ल्यू में फ्रीली कहीं भी घूम सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी पार्टी कर सकते हैं। उस समय अंग्रेज लोगों को बैल बन के ढोना पड़ता था, उनके बैल बन के उनको पालकी में खुद इंडियंस लोग लेके जाते थे। तो इससे स्वतंत्रता पाने के लिए हमारे वीर जवानों ने पूरा अपना संघर्ष किया, अपना जान का बलिदान दिया, इसलिए आज हम लोग यहाँ पर स्वतंत्र हैं। तो भारत के लिए जिन्होंने अपनी पूरा कार्य किया स्वतंत्रता देने के लिए, उनको हम देशभक्त बोलते हैं। और कृष्ण भक्त किनको बोलेंगे?
प्रसन्नता के लिए राम।
जो कृष्ण के आंदोलन के लिए कार्य करेगा। देश का आंदोलन स्वतंत्रता आंदोलन था, कृष्ण का भी ऐसा ही कुछ आंदोलन है। कौन बताएगा कृष्ण का क्या आंदोलन है? हरे कृष्ण आंदोलन। और भगवान का क्या मिशन है? भक्तों का उद्धार करना। सो हम ये हम लोग समझेंगे भगवान का क्या उद्देश्य है। भगवान जब भी तो हम भगवान को खुश कर सकेंगे, भगवान को जाने पहले भगवान का क्या कार्य है, तभी तो हम लोग भगवान को खुश कर सकते हैं। सो 1922 में श्रील प्रभुपाद जी फर्स्ट टाइम अपने गुरु महाराज से मिले, और ये वही समय है जब गांधी का आंदोलन और इन सब का आंदोलन चल रहा था। गांधी का जो आंदोलन 1920 से स्टार्ट हुआ, 1942। कौन सा आंदोलन था उनका गांधी का? नॉन कॉपरेशन और भारत छोड़ो आंदोलन। तो उस समय श्रील प्रभुपाद जी गांधी के बहुत फैन थे, उस आंदोलन में खुद भी थे और देश के लिए लड़ना चाहते थे प्रभुपाद जी। प्रभुपाद जी ने कोलकाता में उनका जन्म हुआ और कोलकाता में ही कॉलेज से उन्होंने डिग्री प्राप्त की थी। तो क्योंकि गांधी जी ने स्टार्ट कर दिया था नॉन कॉपरेशन, अंग्रेज लोगों को हम लोग कॉपरेट नहीं करेंगे किसी भी फील्ड में, तो प्रभुपाद जी ने डिग्री लेके और उन सब के सामने फाड़ के आ गए थे कि अंग्रेज़ों की डिग्री हमको नहीं चाहिए।
भगत सिंह भी उनकी कॉलेज में ही थे। तो उस समय उस आंदोलन के अंदर थे श्रीला प्रभुपाद जी। तो उनका दोस्त एक फ्रेंड आया और बोलता है, एक स्वामी जी आए हुए हैं और आप, हम लोग वहाँ मिलने चलते हैं उनसे। तो प्रभुपाद जी थोड़ा सा लगता था कि स्वामी जी साधु लोग बोले तो दाढ़ी लग रखा के रखते हैं और क्या बोलते हैं, तम्बाकू बीड़ी भी पीते हैं, तो बहुत नफरत सी करते थे क्योंकि असली साधु नहीं मिला उनको। हालांकि वैष्णव फैमिली में उनका जन्म हुआ था, लेकिन साधुओं का रेस्पेक्ट था, लेकिन ढोंग वालों से बचना चाहते थे। तो प्रभुपाद जी मना कर, नहीं मैं नहीं जाऊंगा। ज़बरदस्ती उनका फ्रेंड लेके चला गया। तो वहाँ पर उनके गुरु महाराज बैठे हुए थे, भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी महाराज, और उन्होंने जैसे ही देखा प्रभुपाद जी को, तो प्रभुपाद जी को तुरंत वो पहचान जाते हैं और उनसे बोलते हैं कि आप कृष्ण के आंदोलन के लिए क्यों नहीं लड़ते, आप कृष्ण के कार्य क्यों नहीं करते, विदेशों में जाकर और अंग्रेज लोगों को पाश्चात्य देशों में भक्ति का प्रचार प्रसार कीजिए। तो श्रीला प्रभुपाद जी बोलते हैं, नहीं अभी तो हमारा देश स्वतंत्र नहीं है, कौन सुनेगा हमारी, अभी हम लोग ही इंडिपेंडेंट, हम ही उनके गुलाम बने पड़े हैं, पहले हमको भारत देश की स्वतंत्रता चाहिए, आज़ादी चाहिए। तो उनको गुरु महाराज बोलते हैं, आप भारत देश की स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं, मैं पूरे विश्व की स्वतंत्रता की बात कर रहा हूँ। तो प्रभुपाद थोड़ा सोचने लगते हैं कि पूरे विश्व की स्वतंत्रता की बात कैसे कर रहे हैं। तो उनके गुरु महाराज का कहने का मतलब था कि हम अनादिकाल से अपने इंद्रियों के गुलाम बने हैं, अपनी इंद्र तृप्ति के हम लोग गुलाम बने पड़े हैं, काम वासनाओं के गुलाम हैं, और जन्म मृत्यु जरा व्याधि, कोई नहीं चाहता कि मैं बुढ़ा हो जाऊं, कोई चाहता है? लेकिन ज़बरदस्ती हमको उस स्टेज में जाना पड़ता है। थोड़े से बाल सफ़ेद होते हैं तो टेंशन होती है, छः बार उसको शीशे में देखते हैं। ओल्ड एज बहुत भयानक है, घुटने दर्द करते हैं आपके, सेंसेस सारी इंद्रियां काम करना बंद करती हैं, बहुत सारी बीमारियां आ जाती हैं, और सबसे बड़ी बीमारी होती है आपके बच्चे आपकी बात नहीं सुनते। तो कोई भी बूढ़ा नहीं होना चाहता, लेकिन फोर्सफुली हम गु-, उसकी गुलामता सहन कर रहे हैं, हमको फोर्सफुली उस बुढ़ापे में जाना पड़ता है। कोई भी मरना नहीं चाहता, कोई चाहता है मरना?
नहीं, लेकिन हम डेथ की उस काल में हमको ढकेल दिया जाता है और कोई भी बीमार नहीं होना चाहता, सब लोग हेल्थी रहना चाहते हैं। सो इसकी गुलामता से हम लोग कैसे बच सकते हैं? जब हम भगवान की भक्ति करेंगे, भगवान के धाम जाएंगे तो जन्म मृत्यु जरा व्याधि से हम लोग छुटकारा पा लेंगे। तो इसके हम लोग गुलाम पड़े हैं, हम अपनी इंद्रियों के गुलाम हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मात्सर्य, एक दूसरे से ईर्ष्या होती है उसके भी गुलाम हैं। हमारे कंट्रोल में नहीं कि हम किसी से ईर्ष्या नहीं करें, वो ऑटोमेटिकली आ जाती है। क्रोध ऑटोमेटिक आ जाता है। तो इसका मतलब क्रोध हम पर हावी है, हम उसके गुलाम हैं। तो उनके गुरु महाराज बोलते हैं हम अनादिकाल से इन सब के गुलाम पड़े हैं और मैं चाहता हूं कि पूरा विश्व में ये भक्ति का प्रचार प्रसार हो और सब लोग इस गुलामी से छुटकारा पा लें। और तुम जिस स्वतंत्रता की बात कर रहे हो वो टेम्परेरी है, कुछ समय के लिए। प्रभुपाद जी से पूछते हैं अभी आप पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं? तो प्रभुपाद जी बोलते हैं क्यों नहीं, भगवद गीता में लिखा है कौमार यौवनम जरा। और भारतीय सारे लोग भगवद गीता पर विश्वास करते हैं तो इस पर भी विश्वास बिलीव करते हैं कि हमारा जन्म दूसरा होता है, शरीर नष्ट हो जाता है, लेकिन हम लोग रिवर्थ लेते हैं। अच्छा, तो आप बताइए अगर आपका जन्म नेक्स्ट जन्म ब्रिटिश में हो जाए तो क्या आप इंडिया के लिए फाइट करोगे? तो ये तो कॉमन है कि अगर हम जिस देश में उसी के लिए तो लड़ सकते हैं। आज आप इंडिया के लिए लड़ रहे हो, कल आप ब्रिटिश के लिए लड़ोगे, अगर ब्रिटिश में मुसलमानों के लिए लड़ोगे, मुसलमान कंट्री में आपका जन्म हो गया, तो ये क्या है, फाइटिंग कभी भी स्टॉप नहीं हो सकती। पहले मुगलों का शासन था इंडिया पर, उनके बाद ब्रिटिश का हो गया, ब्रिटिश के बाद थर्ड वर्ल्ड वॉर हुआ, पता नहीं भारत किसी पे करे या कोई दूसरा दूसरे पे शासक कर ले, तो ये चलता रहेगा, ये फाइटिंग है वो चलती रहेगी जब तक कि सबको भक्त नहीं बनाए। अगर हमने सबको भक्त बना दिया, अभी हम लोग क्यों फाइट करते हैं? This is my land, this is my country, I am Indian, I am Muslim, मैं हिंदू हूँ, मैं मुसलमान हूँ, मेरी लैंड पे मत आइए आप, आप कश्मीर छोड़ो, पाकिस्तान बोलता है आप कश्मीर छोड़ो। लड़ क्यों रहे हैं? क्योंकि हम लोग समझ रहे हैं ये मेरा देश है, वो मेरा देश है, मैं इंडियन हूँ, मैं पाकिस्तान हूँ। जब यहाँ ब्रिटिश लोग आए सबसे पहले उन्होंने फूट कहाँ डाली थी? उन्होंने बोला ये मुसलमान लोग हैं और ये हिंदू लोग हैं। पहले हम मुसलमान बहुत भाईचारे से रहते थे, घनिष्ठता से, और हमारे इंडियन कल्चर था घरों में हम लोग लॉक नहीं लगाते थे, चोरी करना तो पाप समझते थे, हमारा वैदिक कल्चर इस तरह का था।
भाईचारे बहुत प्रेम भाव से रहते हैं। लॉर्ड मैकले आया फर्स्ट टाइम, उन्होंने विजिट किया इंडिया को और उन्होंने देखा कि इंडिया को जीत पाना तो बहुत ही असंभव है। ब्रिटिश से जो आया था फर्स्ट टाइम सर्वे करने के लिए, इसको जीत ही नहीं सकते जब तक कि इसमें फूट नहीं डालें। तो फर्स्ट उन्होंने एजुकेशन सिस्टम, हमारा गुरुकुल सिस्टम तोड़ा और इस तरह से उन्होंने फूट डालना स्टार्ट किया। तो हम फाइट क्यों करते हैं कि हम समझते हैं तुम अलग हो, तुम अलग हो। अगर हम कृष्णा कॉन्शियसनेस भक्त बन जाएंगे तो हमारी जो सोच है वो अलग हो जाएगी कि ये जो धरती है वो भगवान से बिलोंग करती है। हम लोग तो नंगे हाथ आए, नंगे ही जाना है। सब सब कुछ भगवान की प्रॉपर्टी है। मैं भी भगवान का हूँ, ये भी भगवान के हैं। तो जब हम दोनों ही भगवान के थे तो हम दोनों भाई हुए, हम लड़ेंगे क्या? अब इस्कॉन के अंदर आप देख लो, रशियन हैं, ब्रिटिश से हैं, अफ्रीकन लोग हैं, इंडियन लोग हैं, सब इस्कॉन के अंदर हैं। वो तो फाइट नहीं कर रहे क्योंकि वो समझ चुके हैं कि हम भगवान के हैं और सब हम लोग भगवान के अंश हैं, भगवान से ही बिलोंग करते हैं। सो भक्ति का प्रचार प्रसार करेंगे तो इसका परमानेंट सॉल्यूशन कर सकते हैं, परमानेंट स्वतंत्रता प्राप्त कर सकते हैं हम लोग, और यही एक रियल स्वतंत्रता होगी। सो कृष्णा कॉन्शियसनेस सब चीज़ों का सॉल्यूशन है, हर समस्या का समाधान है। अगर आज हम देखें कोरोना चला गया, कोरोना आया क्यों? अगर हम अभी हम लोग जड़ पे जाएं तो कहाँ से स्टार्टिंग हुई कोविड की? क्यों, क्या किया उन्होंने ऐसा? कुछ एक्सीडेंट बोलते हैं, कोई चमगादड़ का सूप से आ गया, इस तरह से। सो अभी हम लोग टेम्परेरी सॉल्यूशन तो कर लिया, वैक्सीन बना लिया, वो टेम्परेरी सॉल्यूशन हो गया, लेकिन कई कोई दूसरा कुछ और सूप बना के कुछ और कर सकता है। तो जब तक अगर हम भक्त नहीं बनाएंगे, सपोज करो चाइनीज लोग उसको भक्त बना दिया, तो first principle no meat eating, कोई मीट ईटिंग ही नहीं करेगा, ये पाप कर्म ही नहीं करेंगे, समस्या आगे बढ़ेगी ही नहीं। सो कृष्णा कॉन्शियसनेस है वो हर चीज़ का सॉल्यूशन है। प्रभुपाद जी एक उदाहरण देते हैं। सपोज करो एक छोटा बच्चा बहुत रिच फैमिली, रिच फादर का है और बचपन में ही मेले में गुम गया। तो फादर बहुत प्रेम करते हैं उसको, लेकिन वो बोलना भी नहीं जानता, तब से वो गुम हो गया। अब उस बच्चे ने अपना जीवन यापन कैसे किया? भीख मांग मांग के। कोई कपड़ा दे दे तो पहन लेता, नहीं तो फटे कूटे कपड़े, और भीख मांग के गलियों में भीख मांग रहा है और अपना जीवन यापन कर रहा है। अब कुछ लोग आए, बोले यार बच्चा तो बहुत गरीब है, इसकी हम लोग सहायता करना चाहते हैं, यानी इसको हम समस्या से बाहर निकाल चाहते। कुछ खाना दे दिया उसको, किसी ने कुछ कपड़े दे दिए। कब तक दोगे? एक दो दिन, चार दिन दोगे, हो सकता है ज़िंदगी भर आप कपड़े और खाना देते रहो, लेकिन अगले जन्म में उसका फिर से गरीब परिवार में हुआ फिर।
तो ये समस्या का समाधान नहीं हुआ। लेकिन एक व्यक्ति आता है कि इसको मुझे हेल्प करनी है और बहुत प्रयास करता है, फिर पता लगता है यार ये बच्चा तो उस फादर का है, बहुत रिच फैमिली, और उसका हाथ पकड़ के ले जाता है उसके घर पे और वो फादर से मिला देता है कि आपका बच्चा बचपन में खो गया था। तो ये क्या हुआ, उन्होंने परमानेंट उस समस्या का समाधान कर दिया, क्योंकि फादर के घर रहेगा तो फिर किसी चीज़ की कमी नहीं है। तो उस बच्चे के लिए भी अच्छी सेवा की और फादर के लिए भी उसने अच्छी सेवा किया। सो अपना हरे कृष्णा मूवमेंट आंदोलन जो भगवान का आंदोलन है वो सबके बेनिफिट के लिए और परमानेंट बेनिफिट। अभी हम लोग भगवान से बिछड़ गए हैं मेले में, और गुरु प्रभुपाद जी और भक्तगण का कार्य है कि आप लोगों को पकड़ के फिर से वापस भगवान के धाम ले जाना। तो श्रीला प्रभुपाद जी को गुरु महाराज की बात बिल्कुल लग गई और उन्होंने अथाह प्रयास किए भगवान की भक्ति प्रचार प्रसार के लिए, और 30 साल तक उन्होंने प्रयास ही करते रहे, हताश नहीं हुए। लेकिन फिर 1965 में वो अमेरिका जाने की तैयारी करने लग गए कि अब तो मेरा समय आ गया, 70 साल की एज हो गई, अगर अभी भी गुरु के आदेश का पालन नहीं कर पाया तो मेरा जीवन व्यर्थ है। 70 साल एज, समझ सकते हैं हम लोग जहाँ रिटायरमेंट लेते हैं, 70 साल हो गए रिटायरमेंट, घर पे बैठेंगे। प्रभुपाद जी ने स्टार्ट किया और श्रीमती मुरार जी जो कि कार्गो शिप की ऑनर थी उनसे मिले, और मिलने के बाद वो लेडीज़ थी जो कार्गो शिप यानी पानी का जो जहाज़ होता है सामान ढोने वाला, उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट किया मुझे अमेरिका जाने दीजिए आपके जहाज़ में। पैसे तो थे नहीं प्रभुपाद जी के पास, केवल 40 रुपये थे जेब के अंदर और ये भागवतम का सेट था। तो लेडीज़ बोलते आप मेरे पिता के समान हैं, वहाँ का वातावरण अनुकूल नहीं है, बहुत ठंड लगती है, बहुत ठंड पड़ती है, श्योरली यू विल डाई। तो प्रभुपाद जी बोलते हैं भगवान का मिशन है, गुरु का आदेश है, एक दिन सबको मरना है, लेट मी ट्राई, मैं कोशिश करता हूँ, अगर मिशन में मरूंगा तो और अच्छी बात है। बहुत रिक्वेस्ट करने के बाद उनको वो कार्गो शिप में जाने के लिए परमिशन दे देते हैं। आप इमेजिन कर सकते हैं 35 दिन तक उस पानी के जहाज़ में प्रभुपाद जी रहे। अभी हमको ज़मीन चाहिए ज-, चलने के लिए, कंफर्ट जोन में आने के लिए। अभी हम लोग ट्रैवलिंग करते हैं, लॉन्ग ट्रैवलिंग अगर किसी ने किया हो, 8 घंटे 10 घंटे परेशान हो जाते हैं गाड़ी में बैठते बैठते। ज़मीन चाहिए हमको, बार बार गाड़ी रुकवा के टहलते हैं हम लोग।
जैसे अगर हम लोग कहीं अमेरिका वगैरह दो दिन का अगर फ्लाइट से भी जाएंगे तो सी आ, क्या बोलते हैं, जेट सिकनेस हो जाती है, दिन का रात, रात का दिन हो जाता है, होता है ना ऐसा। पैंतीस दिन तक पानी के जहाज़ पर, वो भी समुद्र के अंदर, बहुत जहाज़ ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, अकेले श्रील प्रभुपाद जी, कोई फैसिलिटी नहीं है, कोई वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं था उसके अंदर, पानी का जहाज़ था, सामान ढोने का आप समझ सकते हैं कैसा होगा। और प्रभुपाद जी को रास्ते में हार्ट अटैक आ गया, ना कोई घर वाला है, ना कोई डॉक्टर है, ना कोई मेडिसिन है, सिंगल हैंडेड हार्ट अटैक। बहुत पेन हुआ। प्रभुपाद जी डायरी में मेंशन करते हैं, क्योंकि हर दिन वो डायरी को नोट करते थे, आज का दिन मेरा कैसा रहा। बहुत पेन हुआ। सेकेंड नाइट फिर हार्ट अटैक आ गया। तो प्रभुपाद जी ने सोच लिया अगर थर्ड हार्ट अटैक आ गया तो मैं चला जाऊंगा। लेकिन थर्ड नाइट को श्रील प्रभुपाद जी को एक ड्रीम आया और उस ड्रीम के अंदर उस पानी के जहाज़ को नरसिंहदेव भगवान चला रहे होते हैं और बाकी सारे अवतार उस पर बैठे हुए होते हैं और भगवान कृष्ण उनको आश्वासन दे के जाते हैं कि मैंने सब कुछ अरेंज कर दिया है, डोंट वरी। सुशीला प्रभुपाद को थोड़ा हिम्मत आती है। पैंतीस दिन के बाद न्यूयॉर्क के अंदर आप सोच सकते हैं चालीस रुपये हैं, अमेरिका में चालीस रुपये से कितने दिन चल सकते हो आप? रहने का कोई ठिकाना नहीं, खाने का कोई ठिकाना नहीं, और भगवान की भक्ति प्रचार के लिए आए थे, तो कितना स्ट्रगल किया होगा। और वो भी ऐसी जगह जहाँ पर हिप्पी लोग दारू पी के, ड्रिंकिंग करके, ड्रग्स लेके नशे में दुस्त रहते थे, वहाँ पर प्रभुपाद जी ने स्टे किया। रात को वो हिप्पी लोग प्रभुपाद जी को मारने तक आ जाते थे, क्योंकि ड्रग्स ले लिया उन्होंने और तो पता नहीं उनका जो टाइपराइटर जिसमें हम भागवतम लिखते उसको बाहर फेंक दिया आधी रात को। श्रील प्रभुपाद जी आधी रात को रोड पे आ गए। अब सोच रहे हैं क्या करूं, कैसे भक्ति का प्रचार करूं, गुरु महाराज का आदेश है। लेकिन भगवान की कृपा थी, शुद्ध भक्त थे, तो 1966 में उन्होंने इस्कॉन एस्टेब्लिश कर दिया, international society for Krishna consciousness. तो पूरे विश्व के अंदर 10 साल के अंदर उन्होंने भगवान के आंदोलन की विजय की पताका फैला दिया। तो श्रील प्रभुपाद जी जब पूरा सक्सेसफुल हो गए इस आंदोलन के लिए, तो अपने शिष्य अंग्रेज लोगों के साथ बैठे हुए थे और उनसे पूछे हैं कि हु इज द ग्रेट, मैं महान हूँ या महात्मा गांधी? महात्मा गांधी ने अंग्रेजों को खदेड़ने के लिए फाइट किया, युद्ध किया, और वही अंग्रेज आज मेरे पैर दबा रहे हैं।
सो कौन है महान? श्रील प्रभुपाद जी। सो अगर हम भक्ति की पताका लेके चलें तो पूरे विश्व को कंट्रोल में कर सकते हैं, फाइट से नहीं। फाइट तो चलती रहेगी, जाती रहेगी। सो ये भक्ति के अंदर शक्ति है। सो और अगर हम देखें भगवान के मिशन को, सो भगवत गीता में भगवान अपने मिशन के बारे में डिक्लेयर करते हैं, मैं क्यों यहाँ पर अवतरित होता हूँ, क्यों भगवान यहाँ पर आते हैं। कोई बताएगा कहाँ पर भगवान बोलते हैं भगवत गीता के अंदर? यदा यदा उससे पह-, हाँ, परित्राणाय साधुना, एक ये भी है, परित्राणाय साधुनाय विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि। परित्राणाय साधुओं की रक्षा और दुष्टों का विनाश करने के लिए यहाँ पर आता हूँ। सो प्रभुपाद जी भगवत गीता मेंशन करते हैं, एक्चुअली में भगवान अपने भक्तों के लिए आते हैं, दुष्टों का विनाश तो वो वहाँ से बैठे बैठे भी कर सकते हैं सोचने मात्र से। सो एक बार अकबर और बीरबल, तो अकबर बोलता है बीरबल से कि तुम्हारे भगवान कैसे हैं जो भक्तों की रक्षा के लिए स्वयं आ जाते हैं यहाँ पर गोलोक वृंदावन धाम से। जैसे मैं राजा हूँ, मेरे पास बहुत सारे मिनिस्टर, अगर मुझे कहीं फाइट करनी है, कहीं किसी का विनाश करना है, तो मैं अपने मिनिस्टर को भेज दूंगा, वही काफ़ी है, मैं खुद ही नहीं जाऊंगा, मुझे खुद जाने की क्या ज़रूरत है जब मेरे पास इतनी शक्ति पावर है। तुम्हारे भगवान के पास तो शक्ति पावर है, तो खुद क्यों आते हैं? तो बीरबल बोलता है ठीक है महाराज मैं आपको बताऊंगा। तो समय गुजरता जाता है, महाराज भी भूल जाते हैं उस बात को। और एक दिन बीरबल बोलता है चलो महाराज बहुत मौसम अच्छा हो रहा है, आज हम लोग घूमने चलते हैं बाहर। क्योंकि जब भी बीरबल कुछ बोलते थे तो महाराज कभी मना नहीं करते, क्योंकि इसके पीछे कुछ रीज़न हो सकता है। तो महाराज अपने अकबर अपने सारे, अ, मिनिस्टर्स और सेना को लेके चलते हैं और बीरबल भी आते हैं साथ में। चलते चलते एक नदी आती है और नाविक को बोलते हैं कि महाराज को घूमना है और नदी क्रॉस करा दीजिएगा। तो उस नाव के अंदर बैठ जाते हैं। रास्ते में जाते हैं नाव के अंदर, तो उधर बहुत दूर से एक दूसरी नाव भी उधर से आती हुई दिखती है, बहुत दूर थी, लिख-, दिख नहीं रहा था ज़्यादा। जैसे ही वो नज़दीक आती है उसमें देखते हैं कि बहुत सारे लोग मुंह पर एक काला कपड़ा बांध के, हाथ में बंदूक और क्या बोलते हैं तलवार लेके, और किसी को पकड़े हुए हैं और किसी को पकड़ के ले जा रहे हैं। तो अकबर बोलता है ये कौन लोग हैं?
तो बीरबल बोलता है कि महाराज थोड़ा और पास में चलते हैं तो स्पष्ट हो जाएगा। तो नाविक को बोलते हैं थोड़ा अपनी नाव उसी साइड लेके चलें। तो धीरे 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 पास में जाते हैं, जैसे ही बहुत पास आ जाते हैं नज़दीक, तो अकबर बोलता है, क्योंकि वहाँ जो जिसको पकड़ के ले जा रहे हैं वो उनका पोता होता है, मेरा पोता। जैसे ही पोते की आवाज़ उनके कानों में जाती है, पोते को वो तुरंत पानी में डाल देता, अरे मेरा पोता, तुरंत वो भी कूद जाता है। कौन? अकबर। अब अकबर को इतना तैरना भी नहीं आता, तो बीरबल इधर हंसता हुआ बोलता है, अरे जाओ महाराज को बचाओ, मिनिस्टर्स को बोलता है। तो वो लोग भी कूद के और बचा के लेके आते हैं। तो पाँच मिनट में थोड़ा उसको होश आता है, तो देखते हैं कि दोनों नाव पास में ही हैं, और दूसरे नाव में जो लोग मुंह पर बांध के बैठे हुए थे वो भी अपना चेहरा खोल लेते हैं और देखते हैं ये तो मेरे ही मिनिस्टर हैं। और वह अकबर बीरबल की तरफ देखता है कि ये क्या है, क्या नाटक में मर जाता पानी में, तैरना भी नहीं आता। तो महाराज आप क्यों कूदे इस पानी में, हमको बोल देते हम जाते। अरे नहीं मेरा बेटा था, पोता था मेरा। तो महाराज अब बात समझ में आई आपके, भगवान क्यों अपने भक्तों के लिए खुद ही आ जाते हैं, अपने बाकी लोगों को क्यों नहीं भेजते। सो ये भगवान का एक उद्देश्य है, भगवान अपने भक्तों के लिए आते हैं। दूसरे श्लोक में बोलते हैं भगवान, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवतः भारत अभ्युत्थानम तदात्मानं सृजाम्यहम्। तो जब जब धर्म की हानि होती है तो मैं यहाँ पर अवतरित होता हूँ। अब बताइए कौन से धर्म की हानि होती है जब भगवान यहाँ पर अवतरित होते हैं? हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, सनातन धर्म क्या है? सभी हम लोग बोलते हैं हम सनातनी, हम सनातनी, हम सनातनी। सनातन का मतलब क्या है? सद्गुणों का समुच्चय। सो सनातन का मतलब होता है इटर्नल और शाश्वत, जो कभी नष्ट नहीं हो सकता। सो हम सभी का एक धर्म है जो हमसे बहुत कनेक्टेड है, हमारे अंदर है, जो कभी भी नष्ट नहीं होता। प्रभुपाद जी एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कि सॉल्ट है, नमक है, उसमें सॉल्टनेस होता है। अब उस सॉल्टनेस को, उसके नमक के खारेपन को उससे अलग कर सकते हैं आप? नहीं कर सकते। शुगर, चीनी के अंदर जो स्वीटनेस होती है उसको अलग कर सकते हैं? नहीं। तो ऐसे ही हमारा जो सनातन धर्म है, हमसे कभी भी उसको अलग नहीं कर सकते।
और वो है हमारे जो हर व्यक्ति के अंदर सेवा करने का जो भाव है, सबके अंदर है। हर कोई सेवा कर रहा है, कोई अपनी फैमिली की सेवा कर रहा है, माता पिता की सेवा कर रहा है, कोई अपनी बॉस की सेवा कर रहा है। सेवा में हर व्यक्ति लगा हुआ है, कहीं ना कहीं कोई हस्बैंड वाइफ की सेवा कर रही, वाइफ हस्बैंड बच्चों की सेवा कर रहे हैं। हर व्यक्ति कहीं ना कहीं सेवा में लगा हुआ है। श्रील प्रभुपाद जी बोलते अगर कोई नहीं है उसकी फैमिली में तो कुत्ता पाल लेते हैं, क्योंकि सेवा का नेचर है वो तो नहीं जाएगा, इटर्नल एहसास होता है, करना ही है। तो जो सेवा का भाव है, जीवेर स्वरूप होए नित्य कृष्ण दास, हम लोग सभी नित्य भगवान के दास हैं। लेकिन अभी क्या हुआ है, माया के वश में हम लोग उस दासता, भगवान की दासता को भूल के अपनी दासता कहीं और शिफ्ट कर दी है, किसी दूसरे की हम लोग सेवा कर रहे हैं। जैसे नमक, नमक का अगर खाने में यूज नहीं करें आप, रेत मिट्टी में मिला के और बिल्डिंग बना दें आप, तो सही यूज है उसका? या शुगर को आप सीमेंट में मिला के और बिल्डिंग बनाएं, नहीं, उसका खाने के लिए यूज है। तो हमारी जो सेवा है वो सही कहाँ पर है? भगवान नित्य कृष्णदास। लेकिन हमने अपनी जो सेवा है वो कहीं और शिफ्ट कर ली है। हम अपने रिलेटिव्स की सेवा कर रहे हैं, हम अपने काम वासनाओं की सेवाएं कर रहे हैं, काम क्रोध की सेवा कर रहे हैं, जेलिसी की सेवा कर रहे हैं, और हम अपनी इंद्रियों की सेवा कर रहे हैं। अगर आज हमारी जीभ को कुछ खाने की इच्छा है तो हम लोग कृष्ण प्रसाद तो नहीं खाएंगे, हमको रेस्टोरेंट लेके चलो। हमारी जीभ क्या बोलती है? रेस्टोरेंट लेके चलो, पिज़्ज़ा बर्गर आइसक्रीम खाएंगे। तो हम जीभ के नौकर हुए ना, जीभ हमको लेके जा रही है, हमारा टेस्ट। तो इस तरह से हमको जीभ लेके जाती है और पैसा खर्च करती है, बाद में हम अनहेल्दी हो जाते हैं, फिर हॉस्पिटल लेके जाती है। तो हम इस जीभ की सेवा में लगे हुए हैं। हमारी आंख बोलती है नहीं कृष्ण की सुंदरता नहीं दिखानी, सच्चिदानंद विग्रह हैं वो नहीं, इस मलमूत्र से बने हुए पुतले की सुंदरता, वाह ये सुंदर है, कृष्ण सुंदर नहीं है। कान बोलते हैं हॉलीवुड बॉलीवुड सुनना है, कृष्ण कीर्तन नहीं सुनना। तो ये सारी इंद्रियां हमारी हमको नौकर बना के और नचा रही हैं, लेकिन हम कृष्ण के दास हैं। बोलेंगे मंगला आरती आइए, दर्शना आरती आइए, भगवान की हो रही है, नहीं जगेंगे। लेकिन कुत्ते को सुबह चार बजे लेके जाएंगे पॉटी कराने के लिए। आप पॉटी कीजिए सर, हम वेट कर रहे हैं आपका। सो कुत्ते के नौकर हो गए हम लोग, लेकिन कृष्ण के दास बनना पसंद नहीं करेंगे। तो भगवान ने भगवत गीता में फिर फाइनल बोल दिया, मन मना भव मत भक्तो माध्याजी माँ नमस्करो, मन मना मेरा चिंतन करो, भव मत भक्तो मेरे भक्त बनो, माध्याजी मेरी वर्शिप करो, माम नमस्करो मुझे नमस्कार करो। और फाइनल ऑर्डर दे दिया, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम विच अहम त्वाम सर्वपापेभ्यो मोक्षदामि मा शुच। सर्वधर्म, ये सारे जो धर्म फालतू के पाल रखे ना आपने, सबको त्याग दो। मेरा इसके प्रति कोई धर्म है, पिता का इसके प्रति कोई धर्म है, ये धर्म है, वो धर्म, बहुत सारे धर्म हम लोगों ने फालतू के पाल रखे हैं। कृष्णा बोले सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम, माम एकम मीन्स माम एकम पर्टिकुलर बोला है, एकम और मेरे। कृष्णा ने ऐसा नहीं बोला उसके भी शरण जाओ उसकी शरण जाओ, भगवत गीता में क्लियरली बोल दिया माम एकम शरणम विजम अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो। अगर आप सोचते हो नहीं ये तो पाप हो जाएगा, मैं उसको कैसे छोड़ सकता हूँ, उसकी सेवा करनी है, अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो, मैं गारंटी लेता हूँ तुम्हारे सारे पापों को नष्ट करूँगा। और मोक्ष श्यामी माँ सुचा, मैं अपने धाम लेके जाऊंगा। माँ सुचा, आप डरो मत, मुझे सरेंडर करो। कृष्णा ने डायरेक्टली बोला है। लेकिन हम लोग रहे तो कलयुग के ही, चाहे कृष्ण कितना भी बोल दे। मंदा सुमंदा मंद भाग्या, ये कलयुग के लोगों की पहचान है। मंदा बोले तो बहुत मंद बुद्धि, सुमंद और मंद बुद्धि, मंद भाग्या, हमारे भाग्य भी, भी हम लोग अनफॉर्चुनेट हैं। अगर हमारे अंदर थोड़ा भक्ति भी है तो इधर भटक जाएंगे उधर भटक जाएंगे, कृष्ण की भक्ति नहीं करेंगे। ये प्रोसेस वो प्रोसेस, ऐसे करता हूँ वैसे करता हूँ, जो बता के गए हैं ये करो वो नहीं करेंगे, तो हमारे भाग्य भी। तो फिर से कृष्ण भगवान जो पाँच हजार साल पहले भगवत्ता के रूप में आए थे, वही भगवान एक भक्त के रूप में आ गए कि भगवत गीता तुम लोगों के समझ में नहीं आई शायद, मैं खुद भक्त बन के आता हूँ चैतन्य महाप्रभु के रूप में और प्रैक्टिकल बताता हूँ कैसे भक्ति होती है। अभी आप फिर भटक रहे हो। तो चैतन्य महाप्रभु आए, उन्होंने बोला हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा। जैसे हाई कोर्ट जज बोलता है ना, ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, कितनी बार बोला? तीन बार। बच्चा उदम करता है, हम बोलते हैं मान जा बेटा मान जा मान जा, दे लास्ट बार बोल रहा हूँ मान जा। तो तीन बार बोलना मतलब स्ट्रेच करके उस चीज़ को बोल रहे हैं। तो ऐसे ही हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 नास्तेव, तीन बार गतिरन्यथा। कलयुग में और कोई गति नहीं है, केवल केवल हरेर नाम, भगवान का नाम।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम इति षोडशक नाम नाम कली कलमसनाशनम नातः परत उपाय सर्ववेदेषु दृष्टि। ये सोलह अक्षर का जो नाम है कली कलमसनाशनम, कलयुग विशेषकर कलयुग एज के लिए बताया गया है। कली कलमशनाशनम नातः परत उपाय, और इसके अलावा और कोई उपाय नहीं है। तो पाँच हजार साल पहले कृष्ण बता के गए, मनमना मेरा चिंतन करो। उसको प्रैक्टिकली चैतन्य महाप्रभु ने बताया कैसे भगवान का हम लोग चिंतन कर सकते हैं। भगवान एक भक्त के रूप में आए, फिर उन्होंने बताया जैसे हम लोग आपके किसी रिश्तेदार का नाम लो, आप, आप लो अपने रिश्तेदार का नाम किसी का भी, मामा, जैसे ही मामा या नाम ले, मामा का नाम क्या है? कन्हैया। तो जैसे ही इन्होंने लिया ना कन्हैया, तो इनके माइंड में ऑलरेडी मामा की पिक्चर आ गई होगी और उनकी एक्टिविटी भी आ गई होगी, मामा कैसे क्या कहाँ कहाँ रहते हैं, सब कुछ आ गया होगा। तो ऐसे ही मन मना कैसे हम भगवान का चिंतन कर सकते हैं? भगवान ने बोला भगवान का नाम लेके करो, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम। तो चैतन्य महाप्रभु प्रैक्टिकल बता गए। मन मना भगवान ने तो बोल दिया, समझ में नहीं आया कैसे चिंतन करें, चैतन्य महाप्रभु प्रैक्टिकल बता के गए ऐसे करना है, उनका नाम लेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका चिंतन हो जाएगा कृष्ण से। लेकिन भैंस के आगे बीन बजाएं तो कोई फायदा नहीं है। पाँच हजार साल पहले कृष्णा आए, पाँच सौ साल पहले चैतन्य महाप्रभु आए, एक जीरो और कर में पचास साल पहले लगभग प्रभुपाद जी भी आए, लेकिन भैंस के आगे बीज बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है। प्रभु जी हम तो जाते हैं वहाँ पर दूध चढ़ाते हैं, डेली जाते हैं, हरे कृष्णा नहीं करेंगे, हम तो वहाँ दूध चढ़ाते हैं। कोई बोले हमने सवामणि करवा दी उधर, कोई बोलेगा नारियल चढ़ाते हैं, दुर्गा मंदिर जाते हैं। हमें भी पता है आप जाते हो, लेकिन आप भक्ति के लिए नहीं जाते, आप बिजनेस करने जाते हो। पाँच रुपये का नारियल चढ़ाऊंगा, मेरी बहू का ये हो जाए, मेरे बेटे की नौकरी लग जाए, आपके वो करवा दूंगा, क्या बोलते हैं, समामणि, लेकिन ये काम हो जाए। आप पाँच रुपये का नारियल के चक्कर में और बहुत बड़ा बिजनेस कर लेते हो, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा कमाना चाहते हो, तो ये भक्ति नहीं है। बोलते हैं जय जगदीश हरे, जो ध्यावे फल पावे, आगे दुख विन से मन का और।
हाँ, सब कुछ मांग लो और दुख आप ले लो, पाप हम करें, पाप हरो देवा। अगरबत्ती करते हैं हम तो, तो भक्ति समझते हैं। वो भक्ति नहीं है, बिजनेस है वो। कुछ लोग बोलते हैं नहीं नहीं आप भगवान का नाम का जप करो, नहीं नहीं प्रभु जी पूरा नाम जप चलता रहता है, मन मन में करते हैं हम, 24 घंटे भगवान के नाम का मन चलता रहता है, मन में करते हैं। भाई ऐसे नहीं बोला, मन से नहीं चलेगा। आप अपनी वाइफ को बोल के देखो, गोवा घुमाने आपको मन में ही ले जाऊंगा, शॉपिंग करानी ठीक है मैंने मन में करा दी, दिल से मानता हूँ, दिल से प्रेम करता हूँ, मन से प्रेम करता हूँ। फिर वाइफ बोलेगी ठीक है कल आना, पूड़ी सब्जी समोसा खिला दूंगी मन में बना के आपको। सो एक टीचर होता है, मैथमेटिक्स आप लोगों ने सबने पढ़ी होगी, एल्जेब्रिक जो मैथमेटिक्स होती है, तो अपने स्टूडेंट्स को वो पढ़ा रहा होता है एल्जेब्रा जिसमें हम लोग। सो उसकी वाइफ बोलते हैं आप कहाँ पढ़ाते हो, मुझे भी जाना है, क्या पढ़ाते हो, बच्चों को देख के आना है। तो वाइफ आती है स्कूल में, वो पढ़ा रहा होता है, माना कि x is equal to y is equal to और फिर एक्स प्लस वाई ऐसे करके वो पूरा एक घंटे का लेक्चर होता है, वो माना कि एक्स इज इक्वल टू ऐसे ही करता रहता है। तो वाइफ घर जाती है, बेचारी सोच में पड़ जाती है कि तो हर चीज़ मान मान के कर रहा है। <laughs> आप सोच में पड़ती है तो बेचारे के खाना भी नहीं बनता है, घर में आती है, खाना तो बनाया नहीं है, भूख है। जैसे वो आता है एक प्लेट लेके आ जाती है, कटोरी लेके आती है, गिलास लेके आती है, बोला आज तो मैं बहुत बढ़िया खिलाऊंगी। और माना कि ये पनीर की सब्जी, आज तो पनीर की बनाई। माना कि पहले तो पानी का गिलास था, आज मैं जूस देती हूँ आपको, पूड़ी देती हूँ। माना कि ये रसगुल्ला है। तो वो ये क्या कर रही हो तुम, कि तुम भी तो वही तो कर रहे थे, तुमसे ही सीखा है मैंने। तो मन से काम नहीं चलेगा। <clears throat> ना हमको बिजनेस करनी है, ना ही मन चलना है। और कुछ लोग बोलते हैं नहीं प्रभु जी मैं तो 108 बार गायत्री मंत्र का जप करता हूँ। कितने लोग हैं करते हैं? कोई बोलता है मैं तो आ, प्रणत क्लेश नाशाय, कौन सा है वो? एक अभी और जप चला है, कृष्णाय वासुदेवाय हरेर परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय। मैं तो इसका 108 बार जप करता हूँ। कोई बोलेगा काली कीर्तन और दुर्गा कीर्तन, नहीं भाई, भगवान ने बोला है सततंत कीर्तयंतो माम, मेरा कीर्तन करो। भगवत गीता में क्लियरली बोला अनन्य चिंतयंतो माम, मेरा चिंतन करो।
एक कुरु नंदन व्यवसात्मिका बुद्धि, अपनी बुद्धि को एक ही जगह लगाओ। एक कुरु नंदन, यहाँ पर टिकाओ। चैतन्य महाप्रभु भी बोल के गए प्रैक्टिकली, हरेर नाम हरेर नाम, प्रैक्टिकल उन्होंने भी बोला सेम चीज, प्रभुपाद जी ने भी सेम चीज बोली। तो भगवान खुद बता के गए कैसे सेवा करनी है, कैसे भक्ति करनी है। जैसे अगर मेरे गर्दन में पेन हो रहा है, दर्द हो रहा है, तो अगर मैं किसी से सेवा कराऊंगा तो बोलूँगा इसको ऐसे ऐसे मलो, मैं खुद ही बताऊंगा ना, मैं खुद बता रहा हूँ कि ऐसे करो सेवा, और वो गला दबाए तो वो सेवा रही। या गले की जगह सर दबाए, सर में तो दर्द नहीं हो रहा मेरे, जैसा मैं बोल रहा हूँ अगर वैसा करेगा तो वो सेवा हुई। अगर एक क्या बोलते हैं पिताजी हैं, उसके तीन बच्चे हैं, और बड़े बच्चे से बोलता है मेरे लिए पानी लेके आओ, बड़ा बच्चा नकार बहुत नालायक होता है, बोलता है तुम बुढ़े हो गए खुद ही ले लो, मैं नहीं दे रहा। उसने तो सेवा नहीं की। नास्तिक लोग ऐसे भी होते हैं। बीच के बच्चे से बोला बेटा तुम ही ला के दे दो। अच्छा पापा ने पानी मांगा है, पानी की जगह मैं दूध दूंगा। दूध लेके आता है। पिता देखता है अरे यार मेरी पानी की प्यास लगी है, मेरा गला सूख रहा है, दूध से थोड़ी बुझेगी जो प्यास है, संतुष्टि है। तीसरे बेटे को बोले बेटा आप ही ले आओ पानी। तीसरा बेटा जैसा बोला वैसा ही किया। आप, आप बताओ तीनों बेटों में सबसे ज्यादा संतुष्ट किसने किया? तीसरे वाले ने, क्योंकि जैसा बोला वैसा ही किया, पानी लेके आए। सो जैसा बोला वैसा ही किया, वो भक्ति होती है। कृष्णा बोलते हैं ये कीर्तन करो, चैतन्य महाप्रभु बोल के गए ये करो आप, लेकिन हम तो करेंगे प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमः। हाँ है, भागवतम का श्लोक है, दसवें, अ, कैंटो में और वर्ष नंबर सेवेंटी ऐसा कुछ है, श्लोक है भागवतम में है, उसका मतलब भी है कृष्णाय वासुदेवाय, कृष्णाय वासुदेव, वासुदेव के पुत्र, हरेर परमात्मा ने, हरेर बोले हरि भी आप ही हो, परमात्मा भी आप ही हो। प्रणत क्लेश नाशाय, प्रणत मीन्स आपको जो सरेंडर करता है, क्लेश नाशाय, उसके सारे दुख नष्ट हो जाते हैं। हाँ ये तो बात सही है, भगवत गीता में बोलता है सर्वधर्मान परित्यज्य मामेकम शरणम विजय अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो, मैं सारे पापों से आपको फ्री कर दूंगा अगर मुझे सरेंडर करें, भगवत गीता में। लेकिन भगवत गीता में ये तो नहीं बोला इसका आप जाप करो, कल से हम तो करेंगे सर्वधर्मान परित्यज्य माम, इसकी माला करेंगे, ऐसा थोड़ी बोला।
भगवान ने बोला इसका करना है। अभी हमारे आचार्य लोग, गुरु लोग भगवान के इतने प्रिय क्यों होते हैं? जैसे अभी हम लोग प्रभुपाद जी का मंत्र पढ़ा, कृष्ण पृष्ठाय भूतले। पृष्ठाय मतलब संस्कृत वर्ड है, पृष्ठाय मीन्स भगवान कृष्ण के बहुत डियर हो आप, प्रिय हो, और भूतले इस भूतल पे आए हुए गौरवाणी प्रचारणी। अब भगवान के प्रिय क्यों हैं? जैसे अभी हम लोग मंगला आरती में बोलते हैं, प्रिय एव तस्या वंदे गुरु श्री चरणाबंद। भगवान के प्रिय क्यों हैं हमारे गुरु या आचार्य लोग क्यों प्रिय होते हैं? क्योंकि भगवान ने जैसा बोला वो वैसा ही कर रहे हैं। श्रील प्रभुपाद जी बोले मैंने भगवत गीता लिखी, बहुत सारे लोग बोलते हैं आपने पूरा मूवमेंट खड़ा कर दिया, बहुत वंडरफुल कर दिया प्रभुपाद जी आपने। प्रभुपाद जी बोलते हैं ये मेरा क्रेडिट नहीं है, अगर मैं क्रेडिट लेना भी चाहूँ तो इतना ले सकता हूँ कि मैंने एज इट इज़ फॉलो किया है। भगवत गीता भी मैंने एज इट इज़ लिखी है, इसमें कुछ सब्सट्रैक्शन और एडिशन नहीं है, अपने माइंड का इंटरप्रिटेशन नहीं, जैसा भगवान ने बोला वैसा ही है। इसलिए इस भगवत गीता का नाम भगवत गीता यथारूप है। सो हम जैसा बोला भगवान ने वैसा कर रहे हैं, वही भगवान को संतुष्टि देगी। आपके पिता बोलते हैं बेटा ऐसे ये काम कर दे, और आप उस काम की जगह कुछ और ही करके आ रहे हो, अरे नालायक, नॉनसेंस, आपने मैंने क्या बोला था क्या कर दिया, गुस्सा होगा ना पिताजी। और जैसा बोला वैसा करेंगे तो शाबाशी देगा, वाह आपने तो कर दिया। तो सिंपल सा लॉजिक है, जैसा भगवान बोलते हैं वैसा ही। और यही भक्ति, उत्तम भक्ति की यही डेफिनेशन है। अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम अनुकूलेन कृष्णानुशीलनम भक्ति उत्तमः। अनुकूल, भगवान के अनुकूल होनी चाहिए भक्ति। भगवान क्या बोल रहे हैं उनकी संतुष्टि के लिए वह भक्ति होनी चाहिए। ऋषि के ना ऋषिकेश सेवनम भक्ति उच्चते। सबसे उच्चते मीन्स सबसे ऊंची भक्ति क्या है? ऋषि के ना, ऋषिकेश बोले तो भगवान कृष्ण, और ऋषि के उसके जो इंद्रियों की तृप्ति के लिए जो कार्य किया जा रहा है वो सबसे उच्चतम भक्ति कहलाएगी। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है, ऑथराइज भक्ति करें, जो बताया गया है वैसा ही करें तो उसका फल मिलेगा। अदरवाइज अनऑथराइज भक्ति में कोई फल नहीं है। प्रभुपाद जी उदाहरण देते हैं, जैसे अगर आप लोगों को कॉलेज जाना है और अपने बच्चे को बीटेक एमटेक कुछ भी कराना है, चार साल का कोर्स आपने देखा, बहुत बड़ी कॉलेज है, बहुत अच्छी फैकल्टी है, अच्छा कैंपस है, ये कॉलेज बढ़िया है, बच्चे का एडमिशन करा दिया, चार साल हो गई, पैसा फीस भर दी, सब कुछ हो गया, चार साल का उसका स्टडी उसने किया, सब कुछ किया, लेकिन फाइनली पता पड़ता है इस कॉलेज को गवर्नमेंट ने ऑथराइज नहीं किया, इसको मान्यता ही नहीं मिली कॉलेज को। क्या होगा?
तो अपना बच्चे का लाइफ बर्बाद हो गया, चार साल चली गई, उसका कैरियर बर्बाद हो गया, पैसा भी चला गया। पढ़ाई तो उसने भी सेम की जो बाकी कॉलेज में कर रहे हैं, लेकिन इसको गवर्नमेंट ने ऑथराइज नहीं किया, उसको गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया, उसका फल और उसका डिग्री मिल गया उसको। ऐसे ही भक्ति भी ऑथराइज होनी चाहिए। क्या भगवान ने इसको ऑथराइज किया है करने के लिए? क्या इस मंत्र का जाप करना चाहिए या इस गुरु ऑथराइज गुरु के पास जाना चाहिए? तो भक्ति के अंदर ऑथराइजेशन होना बहुत ज़रूरी है। सभी हम लोग भागवतम को विराम देते हैं। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।